नमस्कार दोस्तों मल्टी रोज लाइफ चेनल से मैदानी सिद्धी की आप लोगों का हरदिक स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमारे चेनल में लाइफ से जुड़ी समस्याओं के समाधान आपके लिए लाए जाते हैं ताकि आपका जीवन खुशहाल हो सके आज हम आपको बताएंगे खीरा यानि कुकंबर से होने वाले फायदों के बारे में खीरे का नाम लेते ही आँखों के सामने स्वादिश सलात का दृश्य उभरने लगता है खीरा अत्यन पोश्टिक और स्वादिश्ट होता है अधिकांश परिवारों में खीरा सलात के रूप में उप्योग किया जाता है खीरे के सलात की तरह खीरे का सूप भी बहुत अधिक इस्तिमाल किया जाता है खीरे में जल की मातरा लगवग 95 परतिशत होती है खीरे में फासफोरस और केलशयम अधिक मात्रा में पाया जाता है मस्तिश्क का काम करने वाले को खीरे का सेवन सुबा शाम करना चाहिए तो आईए हम आपको बताते हैं खीरे के स्वास्तिवर्दक, सौंध्रिवर्दक और आशधिय उप्योग प्रति दिन खीरा खाने या फिर उसका रस पीने से कोष्ट बदता यानि के कब्स दूर होती है प्रति दिन सुबा शाम भोजन के साथ सलात के रूप में खीरे का सेवन करने से तो अचा की ड्राइनेस, खुर्दुरापन और फोड़े फुनसी आदी विकार नश्ट होते हैं खीरा शरीर का सौंध्रिय विक्सित करता है और स्फूर्ती बढ़ाता है खीरे के रस में नीबू का रस और थोड़ी सी हल्दी मिलाकर लेप तयार करें इस लेप को चेहरे पर मलने के 20-30 मिन बाद हलके गरम पानी से साफ करें प्रती दिन ऐसा करने से कुछी सप्ता में सावलापन गोरे रंग में परिवर्तन होने लगेगा ओईली स्किन वाले इस्तिरी पुरूशों को मेकप से पहले खीरे के तुकडे से चेहरे को साफ कर लेना चाहिए खीरा तुचा की चिकनाई हटा कर कोमल बनाता है खीरे को पीस कर जेतून के तेल में मिलाकर चेहरे और शरीर के दूसरे अंगों पर मलने से तुचा अधिक स्वच और सुन्दर बनती है खीरे और आलू को कूट पीस कर चेहरे पर लेप करने से तुचा में बहुत निखार आता है आखों के नीचे उंगलियों से धीरे धीरे इस मेशन को मलने से डाक सरकल नश्ट होते हैं हाई बलड प्रेशर से पीडित, इस्तरी, पुरुशों को प्रति दिन खीरा खाने और रस पीने से बहुत लाब होता है खीरा सौंदर्य विद्धी वत तवचा की सुंदरता के लिए बहुत उपयोगी होता है खीरे के रस में गलीसरीन, नीबू का रस, गुलाब जल मिलाकर चेहरे पर मलने से सौंदर्य विक्सित होता है चेहरे की तवचा अधिक सौफ्ट एंड ग्लोइंग हो जाती है प्रती दिन खीरा काट कर उस पर नीबू का रस और सेंधा नमक डाल कर खाने से पाचन क्रिया ठीक हो जाती है डाइबर्टीस पेशन्ट को खीरे में नीबू का रस मिलाकर सेवन करना चाहिए खीरे में फासफोरस अधिक मातरा में होता है इसके सेवन से मस्तिश को अधिक शक्ती मिलती है अधिक पढ़ने वा लिखने पर आँखों में बहुत थकावट का अनुबव हो तो खीरे के टुकडे को काट कर पलकों के उपर रखे 10-12 मिन्ट खीरे के टुकडे रखने से थकावट दूर होती है खीरे के छोटे छोटे टुकडे करके उसमें नीबू का रस, काली मिच और सेंदा नमक मिलाकर प्रती दिन सेवन करने से अरूची नष्ट होती है और पाचन क्रिया त्रीव होने से अधिक भूक लगती है जिन साथियों को अगर खून की कवी महसूस हो तो खीरे का सलाद सुबा शाम सेवन करने से उन्हें काफी लाब होगा खीरे में उपलब्द, लोह तत, हीमोगलोबिन की मातरा में अधिक वृद्धिक करता है खीरे के सेवन से, एलर्जी से सुरक्षा होती है तो ये हमने आपको बताए, खीरे से होने वाले कुछ स्वास्ते वर्दक, सौंध्रिय वर्दक और और उशधिय लाब तो इतने लाब जानने के बाद, हमें उम्मीद है कि आप खीरे को अपनी दिनचर्या में जरूर शामिल करेंगे तो ऐसी ही जानकारियां हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे आपसे निवेदा ने, आप हमारे चैनल मल्टी रोज लाइफ को जरूर सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें धन्यवाद